हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel cine box office में। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले दशहरा 2024 में होने वाले एक क्लैश के बारे में, एक बड़े क्लैश के बारे में जो ये होने वाला है दशहरा 2024 में। दोस्तों, यहाँ पे ये क्लैश होगा एक पैन इंडिया फिल्म का एंड एक बॉलीवुड फिल्म का। अब मैं बात करूँ पैन इंडिया फिल्म की, तो यहाँ पे इसमें होने वाले हैं जूनियर एनटीआर। जूनियर एनटीआर जिनकी जो डेब्यू पैन इंडिया फिल्म थी triple R, which got very huge success. उस फिल्म ने 790 करोड़ के तकरीबन नेट में बिजनेस किया इंडिया से एंड, uh, 275 करोड़ के ऊपर तो उसने हिंदी कलेक्शन किया था। उस समय जब फिल्में डेड मार्केट था, बिजनेस नहीं हो रहा था, उस वक्त उसने 275 करोड़ बिजनेस किया था and it was very huge hit. And उसमें कोई सीक्वल फैक्टर था नहीं, यस राजामौली वाज there. लेकिन यहाँ पे एक प्रकार से जैसा प्रभास के साथ हुआ था बिल्कुल वैसे ही हुआ, एक ग्रैंड एंट्री यहाँ पे एनटीआर को मिली। अब एनटीआर के पास कुछ बड़े प्रोजेक्ट्स भी हैं, अभी वो प्रशांत नील के साथ एक फिल्म कर रही है, he has War two, War two आ रहा है उसका बॉलीवुड में। तो यहाँ पे एक प्रकार से उसकी मैं बताऊं तो फैन फॉलोइंग हिंदी में बन रही है। एनटीआर का हमने देखा नहीं है कि आरआरआर के बाद सेकंड फिल्म कौन सी किया, तो हम उसका जो पोटेंशियल है वो सेकंड फिल्म से अनुमान लगाएंगे। एंड, uh, यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, uh, फिलहाल देवरा की, तो देवरा को सुनने में आ रहा है मेकर्स बड़े पैमाने में हिंदी में रिलीज करना चाहते हैं। They have huge expectation, no doubt. Telugu में तो एनटीआर का जो मार्केट है वो इतना खतरनाक है, पोटेंशियल उसका इतना है कि मैं बता नहीं सकता। जब महेश बाबू 22-23 करोड़ का ओपनिंग दिया करता था, उस बंदे की फिल्म ने जनता गैराज ने 30 करोड़ का नेट ओपनिंग लिया था 2016 में। उस समय बाहुबली के लेवल का डब्ड में उसने ओपनिंग कर लिया था। सोचो, he has very huge market man, honestly बता रहा हूँ। बस वो फिल्में बहुत सेलेक्टिव करता। अब देखो, जब बाकी हीरो 26-27 करोड़ का नेट ओपनिंग दे रहे थे, वो बंदा 37 करोड़ का नेट ओपनिंग दे दिया था अरविंदा समेथा के माध्यम से। And yes of course ticket price बढ़े, एटीपी बढ़ा, तो उसका रिकॉर्ड, अ, टूटा। यहाँ पे 2 साल महेश बाबू ने लिया उसका ओपनिंग रिकॉर्ड तोड़ने के लिए अरविंद समेथा के। एंड उस समय तक वो गायब रहा 5 साल तक। फिर आपको पता है ट्रिपल आर किया उसने। यहाँ पे एनटीआर हैज ह्यूज मार्केट, उसकी फिल्में ओपनिंग डे पे 30-35 लाख फुटफॉल्स तक लेने की क्षमता रखती है, इवन 40 लाख फुटफॉल्स तक लेने की क्षमता रखती है यहाँ पे तेलुगु भाषा से। So Devara basically is very big film. Telugu से तो उसका बिजनेस 200 करोड़ का लगा ही लगा कि आ ही जाएगा नेट में। एंड ओपनिंग तो समझ जाओ वो बंदा 55-60 करोड़ नेट ओपनिंग देने की क्षमता रखता है तेलुगु से यहाँ पे। एंड अदर लैंग्वेजेस का तो यार मैं गारंटी नहीं ले सकता, तमिल ये वो बाकी सबका समझ जाओ। बाकी इतना समझ जाओ कि ग्रॉस में बताऊं तो 75 करोड़ का साउथ ओपनिंग लेने की क्षमता रखता है एनटीआर। एंड रही बात हिंदी की, तो आपको पता है कि हिंदी में साउथ फिल्मों को कितना मैसिव रिलीज मिलता है। आजकल हिंदी में साउथ फिल्मों का क्रेज कितना बढ़ चुका है। हनुमान आई, हनुमान आई यहाँ पे, अ, यहाँ पे super hero film, yes there is some mythological twist in it of Lord Hanuman. तो यहाँ पे उस फिल्म ने कितनी वाइडर रिलीज मिली उसको।
पचास करोड़ के ऊपर नेट किया, जबकि वो हीरो को कोई जानता नहीं है, डेब्यू फिल्म है उस हीरो की, लेकिन फिर भी कितना बिजनेस किया उस पिक्चर ने। सो आपको पता है कि हिंदी में तो यार मैसिव रिलीज मिलता है साउथ की फिल्मों को, and of course there is N T R. तो यहाँ पे जो बॉलीवुड फिल्म आ रही है लगभग उसी लेवल का शो काउंट लेने की कोशिश करेगी, क्योंकि देखो ट्रिपल आर के बाद ये एन टी आर की सेकंड फिल्म है, ठीक है। एंड यहाँ पे साउथ की फिल्मों का जो मार्केट अभी जो पकड़ रहे हैं वो हिंदी का जो उनका क्रेज उनकी फिल्मों का हिंदी में देखा जा रहा है, उससे देखते हुए लगभग ढाई हज़ार के आसपास स्क्रीन्स यहाँ पे देवरा हिंदी में लेने की कोशिश करेगा। एंड ये फिल्म हिंदी से छः सात करोड़ का डब्ड में ओपनिंग लेने की कोशिश करेगा। एंड हो सकता है कि साठ सत्तर करोड़ का नेट में भी, हंड्रेड करोड़ का नेट भी देवरा हिंदी मार्केट से कर सकता है, ठीक है। बीइंग ऑनेस्ट बात कर रहा हूँ मैं, क्योंकि साउथ की फिल्मों का क्रेज आप देख ही रहे हो। अभी आपने देखा अल्लू अर्जुन की फिल्म पुष्पा को हल्के में ले रहे थे, उस वक्त जब मार्केट डेड था उसने सौ करोड़ करके निकल लिया था। महेश बाबू का भी पॉपुलैरिटी है हिंदी में, लेकिन वो अभी डेब्यू नहीं किया या उसकी कोई फिल्म आई नहीं, इसलिए यहाँ पे उसका मार्केट हमको जो दे, देखने को नहीं मिला कि हिंदी में क्या उसका पोटेंशियल है। लेकिन आर रा, राजमौली के साथ जो वो फिल्म लाएगा ना, उसका हिंदी बिजनेस ही पाँच सौ करोड़ करने की क्षमता रखता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ एन टी आर की देवरा की, तो it will have massive release in Hindi, समझ रहे हो। एंड उसके बाद अगर हम बात करें बॉलीवुड फिल्म की, तो शाहिद कपूर की आने वाली film Deva, which is gonna be a thriller film, जो कि रोशन एंड्रूज डायरेक्ट करने वाले हैं, that also is coming on Dussehra, eleventh October का डेट इन लोगों ने लॉक किया है। If I talk about the last release of Shahid Kapoor, which is getting very good response worldwide. The film has grossed more than 136 crore right now. India में बिजनेस ठीक ठाक है, लेकिन ओवरसीज का बिजनेस सॉलिड है, उसको मिलाकर के जो वर्ल्ड वाइड टोटल बना है यहाँ पे शायद की इस फिल्म का, तो वो काफ़ी बढ़िया बना है, 136 crore. I think it will be post pandemic third highest grossing rom com film post pandemic यहाँ पे। एंड uh, जुग जुग जियो ये सब फिल्मों को ओवरटेक करते हुए नजर आ रही है वो फिल्म वर्ल्ड वाइड लेवल पे। अब बात करें अगर हम देवा की, तो देवा भी दशहरा के वक्त पे आ रही है, एक्शन फिल्म है। यहाँ पे जो देखो बॉलीवुड फिल्मों के साथ एक प्रॉब्लम क्या रहती है, इनको साउथ में रिलीज नहीं मिलती, ठीक है। साउथ में अगर कोई बड़ी फिल्म आ रही है तो समझ जाओ इनको स्क्रीन मिलेंगे ही नहीं। यहाँ पे डंकी को तक साउथ में ज़्यादा स्क्रीन नहीं दिए गए थे, सलार को ही दे दिए गए थे। और यहाँ पे साउथ की फिल्में जब हिंदी में आती है ना तो उनको स्क्रीन काउंट शो काउंट मिलता है। अभी तेरी बातों में उलझा जिया जितना शो काउंट यहाँ पे डंकी लेके चल रही थी, यहाँ पे समझ रहे हो, जब सलार से क्लैश कर रहे थे, यानी कि सलार को कहा तो गया कि कोई ज़्यादा उसको नहीं मिला शो काउंट, लेकिन उसको अच्छे खासे शो काउंट हिंदी में मिल गए थे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हिंदी फिल्म में साउथ में शो काउंट नहीं ले पाती ज़्यादा। एंड यहाँ पे ये एक डिसएडवांटेज रहता है हिंदी फिल्मों के साथ कि उनको साउथ में वाइडर रिलीज नहीं मिलती, लेकिन साउथ वालों को हिंदी में मिल जाती है। तो यहाँ पे देवा को जो है फिफ्टी परसेंट है शायद इसका, जहाँ पे सोलो में फिल्म शायद साढ़े तीन हज़ार तक स्क्रीन ले सकती थी, शायद क्लैश की वजह से ढाई हज़ार के आसपास स्क्रीन मिलेगा। लेकिन आई थिंक अगर फिल्म की कहानी अच्छी है, कंटेंट अच्छा है, तो ये फिल्म भी बॉक्स ऑफिस पे कलेक्शन कर सकती है। मे बी शायद हो सकता है सौ करोड़ का नेट ये फिल्म से हम उम्मीद कर सकते हैं बॉक्स ऑफिस पे। बाकी अगर कंटेंट अच्छा नहीं रहेगा एंड अगर धोखे से रीमेक निकल के जो कि सुनने में आ रहा है तो फिर तो यार box office will be fifty sixty crore. लेकिन अगर थोड़ा ओरिजिनल कंटेंट रहा, कहानी अच्छी रहेगी, सो वी कैन एक्सपेक्ट कि यहाँ पे सौ करोड़ नेट ये फिल्म कर सकती है। Right now there is some suspense कि यार रीमेक है कि ओरिजिनल, कोई कोई कह रहा है कि रीमेक है, कोई कह रहा है ओरिजिनल है। I am not sure about it, but if it will be original film it will be potential hundred crore net grosser, and if it will be remake तो there will be fifty sixty crore box office. ठीक है, बाकी यहाँ पे क्लैश की अगर हम बात करें तो उतना ज़्यादा मुझे नहीं लगता कि each others business will be you know divided in Hindi language. दोनों ही फिल्में जितना क्षमता रखती हैं उतना ही कमाई करेंगी, बिकॉज uh, आपने देखा तेरी बातों में उलझा जिया, सोलो में भी उतना ही बिजनेस किया एंड क्लैश भी करती तो उतना ही बिजनेस करती। तो बेसिकली ये होता है, क्लैश इफेक्ट करता है like film like Salaar, film like Dunki, film like Pathaan, ऐसी फिल्में क्लैश करती हैं तो इनका बॉक्स ऑफिस डिवाइड होता है। मिड बजट की जो फिल्में रहती हैं उनका बॉक्स ऑफिस बेसिकली डिवाइड नहीं होता। तो इस फिल्म का box office won't be I think कोई असर पड़ेगा नहीं, डिवाइड डिवाइड होगा नहीं बॉक्स ऑफिस का। जितना इसका सोलो में पोटेंशियल है उतना ही क्लैश में ये फिल्म कमाई करेगी। So this is gonna be in this clash. Right now would want to leave, आप अपने ओपिनियन कमेंट के थ्रू बता सकते हो। See you in the next video.